बार फिर से स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel समृद्धि एजुकेशन में। तो सबसे पहले आप सभी को मकर संक्रांति की ढेरों शुभकामनाएँ। और तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अगर आपने अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो जल्दी से चैनल SUBSCRIBE कर ले, बगल में बेल आइकन है उसको भी दबा ले। तो आज हम बात करने वाले रोजगार समाचार चौदह जनवरी जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है उसको हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले UPPCS यानी कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में अप्रैल तक नौकरियों का महाकुंभ लगेगा। नेक्स्ट न्यूज़ है कि एसएससी की परीक्षाओं में केवल 34 परसेंट अभ्यर्थी, जो आपकी परीक्षा हुई एसएससी की उसमें केवल 34 प्रतिशत अभ्यर्थी ही उपस्थित हुए। सहायक अभियंता का रिजल्ट जिसके लिए आ, काफी धरना प्रदर्शन हुआ था, तो उसका रिजल्ट जो है इसी माह में जारी कर दिया जाएगा। उसके बाद नलकूप चालक की जो अभी परीक्षा हुई थी उसकी उत्तर कुंजी आ गई है, आप 19 तक आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। लास्ट है आपकी उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती कोर्ट जाती हुई, तो इसका जो रुख दिखाई दे रहा है उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती का उत्तर प्रदेश में, ये कोर्ट जाती हुई नजर आ रही है। तो बहुत ही जल्द अगर परीक्षा रद्द नहीं होती, ऐसी न्यूज मिली है कि अगर परीक्षा रद्द नहीं होती तो कोर्ट जा सकती है। तो एक न्यूज और थी इसमें छूट गई, तो आरपीएफ में हो रही नकल और सड़क में हुआ है हंगामा। तो देखिए आप ये देख सकते हैं आरपीएफ अभ्यर्थियों का हंगामा, सड़क जाम की, सॉरी आरपीएफ दरोगा भर्ती परीक्षा में लगाया नकल आरोप का, नकल कराने का आरोप। तो आप देखते हैं ये गोरखपुर की न्यूज है। आरपीएफ दरोगा भर्ती परीक्षा में नकल का आरोप लगाकर अभ्यर्थियां सड़क पर उतर गए। उन्होंने रविवार दोपहर एक बजे के करीब देवरिया बाईपास पर बुद्ध बिहार के पास जाम लगाकर परीक्षा रद्द कराने की मांग की। पुलिस ने समझाकर सड़क से अभ्यर्थी को हटाया। आधा घंटा तक आवागमन प्रभावित रहा। तो यहाँ पे ये बात आई निकल के आई है कि आरपीएफ के जो एग्जाम हो रहे हैं, देखिए ऑनलाइन हो रहा है तो भी ये बातें हो रही हैं। देखिए तो यहाँ पे नकल कराने का आरोप लगाया गया है। गोरखपुर की न्यूज़ है और बाकी मतलब और भी जगह है ये न्यूज़ निकल के आ रही हैं। तो काफ़ी मतलब ऑनलाइन एग्जाम भी पूरी तरह सेफ नहीं है, उसमें भी आपका हो रहा है ये सब। नेक्स्ट न्यूज़ है कि सहायक अभियंता परीक्षा का परिणाम इसी माह, जिसके लिए धरना बहुत था, तो अवमानना याचिका पर यूपीपीए UPPSC ने किया आश्वस्त। सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा परीक्षा 2013 के तहत सहायक अभियंता के 900 से अधिक पदों पर भर्ती का परिणाम उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग इस माह जारी कर देगा। हाईकोर्ट से अवमानना याचिका दाखिल होने के बाद UPPSC की ओर से कोर्ट की कोर्ट को आश्वस्त किया गया है कि अधिकतम दो सप्ताह से परिणाम में परिणाम घोषित कर दिया जाएगा। तो दो सप्ताह आपको और इंतजार करना है। तो सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा परीक्षा 2013 के तहत अवर अभियंता के 3222 और सहायक अभियंता के नौ सौ बावन पदों पर भर्ती होनी है। तो इसका जो रिजल्ट है यह आपका इसी माह लगभग दो सप्ताह में आ जाएगा। ठीक है, देखिए कितनी पुरानी है, तो छह साल पुरानी परीक्षा के तहत एई के नौ सौ बावन पदों पर होनी है भर्ती, तो छह सौ मतलब छह साल पुरानी। नेक्स्ट न्यूज है आपकी शिक्षक भर्ती परीक्षा निरस्त नहीं हुई तो कोर्ट जाएंगे अभ्यर्थी। ये देखिए मैंने आपको कहा कि तो परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय पर लगातार सातवें दिन रविवार को भी उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थियों का धरना प्रदर्शन जारी रहा।
अभ्यर्थियों का कहना है कि 17 जनवरी को आने वाली जांच रिपोर्ट के बाद परीक्षा अगर निरस्त नहीं होती है तो वे कोर्ट की शरण में जाएंगे। अभ्यर्थियों का दावा है कि 6 जनवरी को हुई परीक्षा का पेपर आउट हो गया था। देखिए, पूर्णतः दावा किया गया है कि पेपर आउट था, तो इस वजह से लगातार वहां पे धरना चल ही रहा है। और आप अभी भी अगर पीएनपी में जाएंगे तो अभी भी हजारों लोग वहां पे बैठे हुए हैं, धरना कर रहे हैं। पीएनपी दफ्तर पर सातवें दिन भी जारी रहा प्रदर्शन। प्रतियोगी छात्रों के इस आंदोलन के जवाहरलाल नेहरू विवि छात्र संघ अध्यक्ष ए एन, ये सब चलिए हटाइए। और आपको पता है कि सत्रह तारीख को एक जांच की रिपोर्ट आने वाली है, तो उसमें ये बताया जाएगा। तो इन्होंने कहा कि अगर रद्द नहीं किया जाता उस रिपोर्ट के बाद तो हम कोर्ट का शरण लेंगे। नेक्स्ट न्यूज है कि चौंतीस परसेंट अभ्यर्थी ने ही दी जीएसटी की परीक्षा। तो आपका जो एसएससी ने छह माह बाद कराई कोई परीक्षा, तो लंबे समय तक चल रहे विवाद के बाद कर्मचारी चयन आयोग यानी कि एसएससी की ओर से छह माह बाद नई एजेंसी जो कि आपकी टीसीएस है उसके माध्यम से रविवार को जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर जेएसटी परीक्षा 2018 का आयोजन किया। ऑनलाइन परीक्षा में अभ्यर्थियों की उपस्थिति केवल तैंतीस दशमलव पाँच सात फीसदी रही। एसएससी के अफसरों के मुताबिक परीक्षा का आयोजन पूरी तरह से, से सफल रहा। परीक्षा के बाद टीसीएस को भी राहत मिली क्योंकि यह उसकी पहली परीक्षा थी एसएससी की। ग्यारह शहरों के इकतालीस केंद्रों में हुई ऑनलाइन परीक्षा, तो केवल मात्र तैंतीस दशमलव पाँच सात अभ्यर्थी ही शामिल हुए इस परीक्षा में और काफी समय से विवाद चल रहा था। नेक्स्ट न्यूज है कि UPPSC में अप्रैल तक नौकरियों का महाकुंभ, तो बहुत ही अच्छी खबर है। कई बड़ी परीक्षाओं के परिणाम जारी करने की तैयारी में आयोग। PCS R O A R O L T grade शिक्षकों का आएगा रिजल्ट। तो आपको पता है पीसीएस का भी रिजल्ट आना है, आर ओ ए आर ओ का भी आना है और एल टी ग्रेड आपकी चली रही है तो उसका भी रिजल्ट आना है। तो इन तीनों का रिजल्ट आएगा और बाकी पद भी आएंगे कुछ। तो पीसीएस लोक सेवा आयोग में चल रहा है। पीसीएस 2016 का इंटरव्यू आपको पता भी है, मैंने क्वेश्चंस भी अपडेट किए थे, तो आप देख सकते हैं अगर आपने अभी तक नहीं देखा है। तो प्रयागराज में एक तरफ मार्च तक धर्म और संस्कृति का कुंभ चलेगा, तो दूसरी ओर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में नौकरियों का कुंभ लगेगा। आयोग अप्रैल तक कई बड़ी परीक्षाओं के परिणाम जारी करने की तैयारी में है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में इन दिनों पीसीएस 2016 के इंटरव्यू चल रहे हैं। साक्षात्कार 24 जनवरी तक चलेंगे। उम्मीद जताई जा रही है कि आयोग फरवरी में इस परीक्षा का अंतिम परिणाम घोषित कर देगा। इसके अलावा आयोग ने पीसीएस जे 2018 की मुख्य परीक्षा की तारीख भी घोषित कर दी है। मुख्य परीक्षा 30-31 जनवरी एवं पता है आपको कि 30-31 जनवरी प्रस्तावित है, तो वहां पे आपकी परीक्षा होगी। जे के 810 पदों पर भर्ती होनी है। पीसीएस जे में 810 पद है। मुख्य परीक्षा के बाद आयोग की ओर से इंटरव्यू का आयोजन किया जाएगा। इस परीक्षा का अंतिम परिणाम भी मार्च के अंत या अप्रैल की शुरुआत में आ जाएगा। तो पीसीएस जे का भी आपका जो रिजल्ट है ये आपका मार्च लास्ट में या अप्रैल के फर्स्ट वीक में आ जाएगा, इन्होंने कहा। इसके अलावा अगर बात करें आर ओ आर ओ की मुख्य परीक्षा, तो ये भी प्रस्तावित हो चुकी है, सत्रह, अट्ठारह एवं बीस फरवरी को आयोजित होगी।
और इसका जो घोषित होने में एक माह का समय लग सकता है, इसका भी परिणाम आपका जैसे फरवरी में आयोजित होगी तो फरवरी, मार्च या अप्रैल अप्रैल मार्च के लास्ट वीक या अप्रैल के फ़र्स्ट वीक, ऐसे ही ये भी आपका इसका भी रिज़ल्ट आ जाएगा। वहीं बात करें एलटी ग्रेड के शिक्षक की तो एलटी ग्रेड शिक्षक दस हज़ार सात सौ अड़सठ पद है और उसकी परीक्षा आपकी उनतीस जुलाई को आयोजित की गई थी तो उसका भी रिज़ल्ट आपका जल्द आ सकता है। नेक्स्ट है आपका नलकूप का, तो उत्तर कुंजी जारी 19 तक दर्ज करा सकते हैं आपत्ति। तो यूपी ट्रिपल एस ने नलकूप चालक सामान्य चयन प्रतियोगिता की लिखित परीक्षा दिन में संपन्न कराने के बाद शाम को ही उत्तर कुंजी जारी कर दी है। दिन में परीक्षा हुई और शाम को शाम को आपकी आंसर की आ गई है। तो परीक्षा नियंत्रक विपिन मिश्र ने बताया कि तीन हज़ार दो सौ दस पदों के लिए लिखित परीक्षा आठ जिलों के तीन सौ सत्तासी परीक्षा केंद्रों पर संपन्न कराई गई। उन्होंने बताया कि प्रश्न पत्रों के चार सीरीज़ ए, बी, सी और डी की प्रश्न पुस्तिका व उनसे संबंधित उत्तर कुंजी आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध करा दी गई है। इसे उन्नीस जनवरी तक देखा जा सकता है और आपत्ति है तो अभ्यर्थी के अभ्यर्थी साक्ष्य के साथ, पूर्णतः साक्ष्य के साथ उनतीस जनवरी तक अपनी आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। तो ये पूरी अपडेट थी। अगर आपको नलकूप का अगर मैं एग्ज़ाम दिया है तो जल्दी से आंसर की चेक कर लीजिए और अपना आपत्ति जो भी है उसको दर्ज करा लीजिए, जिससे कि आपको सेफ हो सके। ठीक है, तो ये पूरी अपडेट थी हमारी। अगर आप वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलिए। तो आज के लिए फिर से एक बार धन्यवाद।